थाना भीरा द्वारा दोशात्र रपराधी बेजे गए जेल वादी श्री राजीव कुमार पुत्र गजराज द्वारा थाना भीरा पर सूचना दी गई कि दिनांक 10 नवंबर 2020 को करीब रात के 8 बजे वो और उनकी पतनी लखींपूर से वापस अपने गाउं डिमरोल जा रहे थे रास्ते में जानकी देवी स्कूल बिजुआ के आगे उनकी मोटर साइकल को अग्यात व्यक्तियों द्वारा रोक कर एक मोबाईल टेक्नो कंपनी का वा 500 रुपए उनसे छीन लिये गए सूशनपर थाना भीरा परततकाल सुसंगत धाराओं में अभियोग पंचिक्रत किया गया विवेशना के क्रम में थाना भीरा पुलिस द्वारा दो अभियूक्तों को गिरफतार किया गया है जिनके कबजे से घटना में छीना गया मोबाईल फोन एवं 4,000 रुपए बरामद हुए है अभियूक्तों के कबजे से दो अदद तमंचे 315 बोर एवं 4 जिन्दा कार्तोस भी बरामद हुए है जिसके संबद में आर्म्स एक्ट की सुसंगत धाराओं में अभियोग पंचिकरत कर विदिक कारिवाई की जा रही है लखीम पूर्खीरी से दिनेश कौतम की रिपॉर्ट